आप सभी का हमारे वीडियो में स्वागत है और आज की वीडियो में आप सभी को बताने वाले हैं कि समसातर समू में जो आर एफ का 15,000 रुपिया आता है उसका क्या होगा और समू की किन दीदियों को मिलेगा पैसा लेकर समू में बहुत सी महिलाओं ने जगडा किया हुआ है तो आज उनको पूरी जानकारी मिलने वाली है और वीडियो पूरा एंट तक तो जरूर देख लीजेगा जिसने आप सभी को इस पैसे को लेकर जो भी मन में सवाल है जो भी प्रश्न है उसका समधान आपका हो जाए कुछ दीदिया समू इसलिए बनाती है कि जब आर एफ क 15,000 आएगा तो उसको लेकर के हम समू को बंद कर देंगे और पैसा हमारा हो गया बस तो ऐसी सभी दीदियों को ये वीडियो देखना बहुत इंपोर्टेंट है ताकि आप सभी को सही जानकारी मिल जाए और आपको पता चले कि ऐसा करने से आपको क्या नुकसान होने वाला है यहाँ पर आजके वीडियो में आपको बताएंगे कि 15,000 रुपे किन दीदियों का अधिकार है लेने का और स्मू यदि आप बंद कर देती हैं तो उस पैसे का क्या होगा? क्योंकि ये पैसा तो आपको सरकार नहीं दिया है पैसा सरकार की तरफ से मिला है तो पैसा सरकार अगर कोई दीदी ये सोचती है कि पैसा ये हमारा है तो दिया तो सरकार ने है तो सरकार का ही पैसा है लेकिन समु के खाते में आया है और जैसा कि आप सभी दीदियां ये सोचती है कि ये पैसा जो 15,000 आया है समु की सभी दीदियों के लिए आया है और इसका बटवारा करो ज खगडा करती हैं तो ऐसा मत कीजिए आपको पूरी सही जानकारी होनी चाहिए जिससे आपको समझ आए कि समु क्या है समु क्यूं बनता है समु में पैसा आता है तो क्यूं आता है और किन दीदियों को अधिकार होता है पैसा लेने का और समु एदिया बंद कर रही है तो क्या होगा पैसा सम्हू में आया है फंड का और फिर उसके बाद आप सम्हू को बंद कर देंगी तो फंड का क्या होगा कैसे आपको सम्हू को बंद करना है और फंड का क्या करना है बहुत सारे प्रस्ट नहें तो चलिए आज के वीडियो में आपको सही से बताने वाले हैं पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा और वीडियो को लाइक किज़ेगे चलने को सब्सक्राइब नहीं क्या वो भी कर लीजेगा ताकि आपको नौलेज और जानकारी मिलती रहे समूह के बारे में और भी जो अपडेट आएगी लगाता है आपको व ना विकास कर सके और महिलाओं की विकास की बात केवल पैसा कमाने तक नहीं है महिलाओं पुरुसों की तरह समाज में वो सारे कारियों में भाग लें जो की पुरुस करते हैं और महिलाओं का भी विकास हो उन्हें भी समाज का ग्यान हो राजनीती का ग्यान हो पैसा कमाने क ग्यान हो व्यापार करने का ग्यान हो रोजगार आदि करने का ग्यान हो हर तरह से सक्षम बने शशक्त बने मजबूत बने आत्म निर्भर बने इसलिए समहू में कुछ पद बनाए गए हैं जैसे कि अध्यच सचीव और कोसाध्यच जिससे कि कुछ राजनीति का भी आप चलाना है ग्राम संगठन है तो उसको कैसे चलाना है कलस्टर है तो उसको कैसे चलाना है कोई भी पैसा आ रहा है तो उसको हमें कहां कहां बाठना है और कितना ब्याज लेना है सारा लिखा पड़ी लेखा जो खा हर तरह से आपके विकास के लिए सरकार ये सम्हू की युजना लाई है इसका ये आशे नहीं है कि सम्हू आपने बना लिया और उसमें पैसा आ गया आपने पैसा लेके खा लिया या अपनी कोई शौक कोई आवशकता पूरी कर ली सम्हू तोड़ दिया बस इन सब चीजों को दिमाग से निकाल देजिए सम्हू से जुड़ने के बाद महिलाओं का दाइत वो यही होता है कि सम्हू को अच्छे से चलाएं 500 रका पालन करें और सम्हू में कुछ नो कुछ अपने आपको मजबूत बनाने आतम निर्भर बनाने के लिए प्रियास करें सम्हू को लंबे समय तक चलाएं कम से गम 5-10 साल तक चलाएं आखिर तक सम्हू को चलाएं 10 साल तक का लच्छ है समू को चलाने का आखिर तक जो महिलाएं इस समू को लेकर जाएंगी वही महिलाएं शशक्त बनेंगी और वही महिलाएं लाभ पाने की अधिकारी होंगी और जो समू में महिलाएं जुड़ती हैं पैसा लेने के बाद वो नाम कटा लेती हैं या समु तोड़ देती हैं, तो ऐसा अदिदी आप लोग ना करे, और आपको बता दे समु में, जुडने के बाद आप लास्ट तक बने रही है, अगर नहीं बनना है, तो आपको केवल समु में, जो आपने 10 रुपया जमा किया है, वही आपको वापस मिलेगा, जितना आपने जमा किया होगा उसके अलावा आपको समू से किसी प्रकार के पैसे का कोई लाभ नहीं मिलेगा और अगर आपने किसी प्रकार का पैसा समू से लोन के रूप में लिया है चाहे वो आरिफ का पंदरा हजार में से क्यों नहीं हो आपको वापस करना पड़ेगा समू में ब्याज सहित अगर कोई दीदी ये सोचती है 15,000 में हमारा भी हिस्सा लगाओ और हमारा हिस्सा हमें दे दो और हम समू से निकल जाएं तो ऐसा नहीं होगा नहीं आपको कोई हिस्सा मिलेगा क्योंकि समू में जो 15,000 रुपे आरिफ का आता है वो उन्हीं महिलाओं को मिलता है जो समू को मेहनत से चलाती हैं 500 का पालन करती है और समू को लास्ट तक चलाएंगी तो इसलिए जो समू को कम से कम पांच साल तक समू को चलाएगी जुड़ी रहेगी उसमें कुछ 10 रुपे जमा करते हैं और इस 15,000 में से हमारा हिस्सा हमें दे दो ऐसा नहीं होगा क्योंकि वो पैसा बटने के लिए नहीं आया है कि आपको बाट देंगे आप खर्च कर लोगे वो पैसा कुछ नहीं कुछ काम करने के लिए आया है कि आप उससे अपने आपको मजबूत बनाओ कुछ आंत्रिक लेन देन करो आपनी छोटी बहुत परेसानियों को दूर कर लो और फिर ब्याज सही सम्हू में जमा कर दो उसी पैसे पर जो ब्याज आता है तो उसी सम्हू की जो बीके होती है उसको भी 10-20 रुपया मान दे दिया जाता है आगे जब आपका 5-10 साल का सम्हू हो जाएगा तब यदि सम्हू पूरा तूटता है तो आप उसमें से हिस्सा लेंगी लेकिन जब महिलाएं उसमें कुछ नो कुछ ससक्त बनेंगी काम करेंगी और सम्हू में अध्यच सचिफ कोसा अध्यच के साथ मिलकर सम्हू को अच्छे से चलाएंगी सम्हु में कोई जगडा नहीं होगा और सबसे important बात है कि सम्हु में जितनी महिलाएं हैं वो meeting में आती हूँ आप meeting में आती नहीं पैसा आप अपने बच्चे के हाथ भिजवा देती हैं कि जमा कर दो पैसा आप हर मीटिंग का जमानी करती कभी दूसरे मीटिंग में जमा कर रही है कभी तीसरे मीटिंग में जमा कर रही है आप पंच सूत्र का पालन बिल्कुल नहीं कर रही है जब आप पंच सूत्र का पालन ही नहीं कर रही है तो आपको कैसे लाब मिलेगा आप जो हैं जो रिड लिया है आपने समू से वो भी आप वापस नहीं कर रही है ना ही उसका कोई ब्याज जमा कर रही है ना ही कारण बता रही है और बहाने बना बना के उस पैसों को लिए बैठी हुई जो भी समू चल रहे हैं इनकी बाद में शोशल आडिट भी होगी कि जो पैसा आया है फंड वगएरा का उसका क्या किया कितना उपियोग किया और साथ ही समू में कितनी बचत हुई है कितना पैसा खर्च हुआ कितना बचा आए व्याए और समू अब हानी में है या लाब में ह क्योंकि समू के भी अपने खर्चे होते हैं बैंक जाने का खर्चा आने का खर्चा है कोई प्रकार के अगर फोटो कापी वगरा करवाना उसका खर्चा है समू के बीके का मांदे देना उसका खर्चा है तो ये सब निकालने के बाद देखा जाता है कि एक साल के बाद समू का क चलेंगी तभी आपको जो भी पैसा है उसमें से कुछ ने नो कुछ लाब मिलेगा। तो ये जो समूम अध्धच सचिव कोसा अध्धच हैं या समूमने समू में Come King спас Gaye को चला रही उनहीं लाब मिलेगा। समू में जो भी महिलाएं मेहनत से काम कर रही है तो समू में जो पैसा आता है उसका लाभ भी समू की महनत करने वाली महिलाओं को मिलना चाहिए हाँ समू में जो महिलाओं को नौकरी मिल रही है या कोई प्रकार कार मिल रहा है और वो महिला उसको कर रही है तो उसका मानदे जो भी आता है वो उसको मिलेगा और विशेस बात ये है कि समू से जुड़ने के लिए महिलाएं इसलिए भी उत्साहित हैं कि सोचती हैं समू से जुड़के हमें नौकरी मिल जाएगी और जिनको नौकरी मिल गई है वो ये परेसान है कि उनको मानदे नहीं मिल पा रहा है देखिए समू से जुड़कर यदि आप कोई रोजगार या वेवसाय करती है तो वो बहुत आगे तक जाएगा और उससे आपको बहुत अधिक मुनाफ़ा होगा वो आपका अपना बनाया हुआ कोई भी उत्पाद होगा जिससे आप बेच सकती हैं और सीधे आपको पैसा मिलेगा इसके लिए सरकार बहुत प्रियासरत हैं बहुत सारी योजनाएं हैं बहुत सारे कार रहें जिन से महिलाओं को जोड़ा जाएगा कुछ पहल आप अपने इस तर से कीजिए और जिसको आगे सरकार बढ़ाने में मदद करेगी समु में आगे चलकर बहुत सारी योजनाएं आएंगी विबिन ने परकार के रोजगारों से महिलाओं को जोड़ा जाएगा उसके लिए आप धैर बनाए रखें और समु को अच्छे से चलाते रहें और लेखा जोखा लगातार करते रहें तो इदि आशा करते हैं कि आपके समझ में आया होगा समु से अच्छे से चलाईए पंचसूत का पालन कीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंपोर्टन जानकारी के साथ धन्यवाद